इस मॉड्यूल के अंदर हम लोग डिस्कस करते हैं कि कौन से ऐसे स्टैटिक वेलफेयर इफ़ेक्ट्स हैं कस्टम यूनियन के जो कंट्रीज़ एक्सपीरियंस करती हैं। ऑब्वियसली हम लोगों ने जब कस्टम यूनियन की फॉर्मेशन की बात की तो आ, हम लोगों ने जो पहली चीज़ डिस्कस की वो यही था कि इकोनॉमिक बेनिफिट्स होते हैं। तो प्राइमरीली जो स्टैटिक वेलफेयर इफ़ेक्ट्स आएंगे वो इकोनॉमिक सेंस के अंदर ही हम लोग डिस्कस करेंगे। सबसे पहली चीज़ आती है एडमिनिस्ट्रेशन सेविंग्स। एडमिनिस्ट्रेटिव जो आप एक्सपेंस हैं वो अपने आप रिड्यूस कर लेते हैं। आपके पास सपोज़ जब free movement of goods and services है, वहाँ पे आपके पास फिर कस्टम ऑफिसर्स भी एलिमिनेट होते हैं, then फिर बॉर्डर पेट्रोल्स जो हैं उनको आप एलिमिनेट कर सकते हैं। जैसे सपोज़ हम उन कंट्रीज़ की एग्जांपल लेते हैं जहाँ पे आपके पास बॉर्डर पेट्रोल होता है। हम पाकिस्तान में रहते हैं तो we can study the case of Pakistan, तो you can see that कि आपकी जो बॉर्डर जो इंडिया के साथ है या इवन अफ़गानिस्तान के साथ है, वहाँ पे आपकी कितने लोग डिप्लॉय होते हैं कि आपके पास मूवमेंट ना हो। वो ज़रूरी नहीं इकोनॉमिक एस्पेक्ट्स की तरफ हो, वो उसकी कुछ दूसरी रीजंस भी हैं, लेकिन आल दो हमें ये अच्छा खासा एक्सपेंस बर्दाश्त करना पड़ता है इन this form. तो अगर आपके पास कस्टम यूनियन फॉर्म होती है, रिलेशनशिप अच्छे हैं कंट्रीज़ के, तो आपके पास डिफरेंट एडमिनिस्ट्रेटिव जो एक्सपेंस हैं वो आप रिड्यूस कर सकते हैं। आ, इसी तरीके से एक और चीज़ जो स्टैटिक गेन्स लेती हैं कंट्रीज़, ख़ास तौर पे जो कस्टम यूनियन के अंदर होती हैं, उसके बारे में हम लोगों ने पढ़ा था ट्रेड डाइवर्टिंग के केस के अंदर और ट्रेड क्रिएटिंग के केस के अंदर कि आपके पास जब ट्रेड डाइवर्ट हो रही होती है तो उसका जो स्टैटिक गेन है वो ये होता है कि आपके पास टर्म्स ऑफ ट्रेड इम्प्रूव करते हैं। uh, क्योंकि जो ट्रेड डाइवर्जन कस्टम यूनियन या ट्रेड डाइवर्टिंग कस्टम यूनियन की जो हमने बात की थी, वहाँ पे यही डिस्कस किया था कि आपके पास over the period of time जो एक्सपोर्ट्स और इंपोर्ट्स के वॉल्यूम्स हैं, ख़ास तौर पे इंपोर्ट्स के वॉल्यूम, क्योंकि आप कस्टम जो है वो कस्टम यूनियन फॉर्म करते हैं उन कंट्रीज़ के साथ जहाँ पे आपके माइट बी कॉस्टली नहीं होती कस्टम यूनियन, तो it depends, जो हम लोगों ने पिछले मॉड्यूल्स के अंदर डिस्कस भी किया था, तो वहाँ पे आपके पास टर्म्स ऑफ ट्रेड में इम्प्रूवमेंट आती है, यानी कि इंपोर्ट्स के वॉल्यूम कम होते हैं और एक्सपोर्ट्स के वॉल्यूम बढ़ते हैं।
एंड then एक कस्टम यूनियन मेंबर्स के लिए तो ये एक वेलफेयर गेन है। Then trade creating custom union के अंदर हमने ये uh, पढ़ा था कि आपके पास जो रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड है वो भी फ़ायदा उठाता है कस्टम यूनियन से, जो हम लोगों ने पिछले कुछ मॉड्यूल्स के अंदर बड़ा कम्प्रीहेंसिवली डिस्कस किया कि जब ट्रेड क्रिएट होती है between the custom union members तो आपके पास economies of scale, specialization, comparative advantage का जो चीज़ है वो आती है अंदर, और वहाँ पे कंट्रीज़ जो हैं कस्टम यूनियन के अंदर वो सेविंग्स करती हैं या ओवरऑल उनको फ़ायदा होता है। तो जो वो सेविंग करती हैं या जो उनको फ़ायदा होता है वो इन फॉर्म ऑफ इनकम हो सकता है या इन फॉर्म ऑफ रेवेन्यूज़ हो सकता है फ्रॉम ट्रेड। वो फिर जो एक्स्ट्रा रेवेन्यू है उसकी स्पेंडिंग्स वो रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड से इंपोर्ट करके करता है। जैसे यूरोपियन यूनियन सिर्फ यूरोपियन कंट्रीज़ के साथ ट्रेड आपस में नहीं करते, वो रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड के साथ भी ट्रेड करते हैं। उनके साथ चाइना के साथ अच्छा खासा ट्रेड है उन उस उन वहाँ की कंट्रीज़ का, यूरोपियन कंट्रीज़ का। देन यूएसए के साथ बड़े ट्रेड वॉल्यूम्स हाई हैं उनके आपस में। देन पाकिस्तान के साथ भी अगर आप देखें तो पाकिस्तान से भी उनका ट्रेड एक्सपोर्ट की फॉर्म में हम वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा भेजते हैं। तो इस केस के अंदर अगर यूरोपियन यूनियन का केस देखें तो जैसे पाकिस्तान को from European Union GSP plus status मिला हुआ है, तो उस जीएसपी प्लस स्टेटस को हम इंजॉय कर रहे हैं, although we are not in that custom union. तो इसी तरीके से यूएसए के साथ भी उनकी ट्रेड हो रही है। तो जितना सपोज कस्टम यूनियन से ज़्यादा गेन होगा यूरोपियन कंट्रीज़ को, उसके effect rest of the world में भी आएंगे। तो this is one of the static gains. Although हम इसको आगे जाके कुछ जगहों पे चैलेंज भी करेंगे जब हम डेवलपमेंट थ्योरीज को लिंक करेंगे इंटरनेशनल ट्रेड के साथ, बट फॉर नाउ हम इसको बड़ा सिंपल फॉर्म के अंदर समझते हैं। जस्ट स्टैटिक एक चीज़ के एनालिसिस करते हैं, हम कंपैरेटिव एनालिसिस नहीं कर रहे, हम डायनामिक एनालिसिस नहीं कर कर रहे इस कस्टम यूनियन की फॉर्मेशन के। देन uh, सबसे बड़ा जो फ़ायदा है uh, वो कस्टम यूनियन फॉर्म करने का ये है कि आपकी uh, आप as a whole countries as a unit present होते हैं to the rest of the world. वहाँ पे जो आपके पास बार्गेनिंग पावर है जो दूसरी कंट्रीज़ के साथ, वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। अब आप ये इमेजिन करें कि यूरोपियन यूनियन का हर मेंबर।
उस उसकी यूरोपियन यूनियन के साथ एक एफिलिएशन की वजह से आप उसको बहुत ज़्यादा छेड़ नहीं सकते। सो नॉर्मली आप देखें कि अगर सपोज़ हमारा फ्रांस के साथ कोई मसला है या इवन हमारे इंटरनल पॉलिटिक्स के अंदर टू सम एक्सटेंट चीज़ें कुछ ऐसी हो जाती हैं कि यूरोपियन कंट्रीज़ को हम आ, मतलब चाह रहे होते हैं कुछ उनके साथ आ, मतलब इस लेवल का करना कि हम उनको अपना गुस्सा या अपना जो भी एक्सप्रेशंस हैं वो शो करें, लेकिन हम लोग नहीं कर पा रहे होते। तो उस केस के अंदर सबसे बड़ी चीज़ जो रीज़न बनती है उसके पीछे वो यूरोपियन यूनियन की फॉर्मेशन है। बिकॉज़ हम किसी एक यूरोपियन कंट्री के साथ कोई चीज़ इम्बैलेंस करते हैं तो it may affect the rest of the countries as well. तो रिलेशनशिप जो है वो दूसरे कंट्रीज़ के साथ थोड़े से uh, बिगड़ भी सकते हैं। तो ओवरऑल आपकी निगोसिएशन पावर इकोनॉमिक सेंस के साथ भी बढ़ जाती है। इकोनॉमिकली अगर आपने टैरिफ सेटलमेंट की बात करते हैं तो वहाँ पे अगर आप कस्टम यूनियन फॉर्म करते हैं बड़े नंबर के साथ या नंबर ऑफ़ कंट्रीज़ ज़्यादा होती हैं, तो वहाँ पे जो दूसरा कंट्री होगा वो इस चीज़ को ज़रूर ज़हन में रखेगा कि हम किसी एक कंट्री से बात नहीं कर रहे, हम ऑलमोस्ट ट्वेंटी एट थर्टी कंट्रीज से बात कर रहे हैं या इवन मोर देन दैट अगर कोई कस्टम यूनियन फॉर्म होती है। अनलेस अभी तक सबसे जो नंबर्स में ज़्यादा कस्टम यूनियन बनी है वो यूरोपियन यूनियन ही है। तो अनलेस अगर सपोज़ पाँच छः दस कंट्रीज़ भी इवन मिलते हैं आपस में, तो इंडिविजुअल जो बार्गेनिंग पावर है आपकी वो कम होती है एज अ नेशन, लेकिन जब आप कस्टम यूनियन के अंदर आते हैं तो आपकी बार्गेनिंग पावर बढ़ जाती है। तो ये basically basic static welfare gains हैं that you get from making custom union.